Jai Hind दोस्तों, मैं निर्भय आपका एक बार फिर से Tech Fully channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि C++ के अंदर किस प्रकार के, कितनी तरीके के और क्या होता है आपका डाटा टाइप्स। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि उन्हीं डाटा टाइप्स के बाद जो टॉपिक आता है जिसका नाम है वेरिएबल्स, और उन्हीं डाटा टाइप्स से आप उस वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। वेरिएबल्स आखिर क्या होते हैं, कितने तरीके के होते हैं, किस प्रकार से यूज़ करते हैं, क्या काम है, ये हम आज इसकी इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, बिना किसी और बात ही क्या वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहली बात तो ये आती है कि आखिर वेरिएबल्स आखिर हैं क्या। सो वेरिएबल आपके पास एक तरीके से एक नाम होता है जिसके पास मेमोरी में कुछ स्पेस होता है, उसके अंदर वो किसी एक तरीके के डाटा टाइप का वैल्यू को अपने अंदर स्टोर करता है। सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो variable is a name which is use to store some value. ठीक है, वेरिएबल एक तरीके से नाम होता है जिसके अंदर आप किसी एक तरीके की वैल्यू को, एक तरीके की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। अब एक तरीके की वैल्यू मैं क्यों बोल रहा हूं आखिर, उसकी वजह यह है कि हम किसी भी वेरिएबल को यूज करने से पहले उसे हम डिक्लेयर करते हैं, और जब हम वेरिएबल को डिक्लेयर करते हैं ना, तो हम बता देते हैं कि इस वेरिएबल का जो टाइप है, डाटा टाइप है, वो कुछ इस प्रकार से होगा, और उस वेरिएबल के अंदर हम उसी प्रकार की वैल्यू को यूज कर सकते हैं या स्टोर कर सकते हैं। वेरिएबल एक तरीके से नाम होता है जिसके अंदर आप किसी एक प्रकार की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं मेमोरी के अंदर, और जब भी आपको वह वैल्यू की जरूरत होगी आप उस एक वेरिएबल के नाम को कहीं भी प्रोग्राम में लिख दीजिए, वो अपनी उस वैल्यू को रिप्रेजेंट कर देगा। अगर हम बात करें वेरिएबल्स की टाइप की, तो आप सी को फिलहाल छोड़ दीजिए, C++ को आप छोड़ दीजिए, हर एक लैंग्वेज में आपको कुछ प्रकार के वेरिएबल्स मिलेंगे। जैसे कि एक होगा आपका Local वेरिएबल, एक होगा आपका Global वेरिएबल, और एक होगा आपका Environment वेरिएबल। हालांकि ये एक ऐसा वेरिएबल है Environment वेरिएबल जिसके बारे में ज़्यादातर टीचर्स, मतलब स्टूडेंट को तो टीचर्स बात ही नहीं करते हैं। मुझे नहीं पता क्यों बात नहीं करते हैं भाई, पर वो टीचर्स बात नहीं करते हैं। मैं तो एक स्टूडेंट हूँ, तो मैं तो आपको बताऊंगा कि Environment वेरिएबल आखिर क्या होता है। सो, ये तीन वेरिएबल है, साथ में ये तीन वेरिएबल भी भाई कम पड़ रहे थे C++ के लिए, तो C++ वालों ने क्या किया, एक और वेरिएबल चेप दिया हम लोगों के लिए, जिसका नाम है रेफरेंस वेरिएबल। भाई ये रेफरेंस वेरिएबल क्या है, इसके बारे में हम अलग से एक वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि ये थोड़ा बड़ा सा टॉपिक हो जाएगा अगर एक वीडियो में हम इसे कवर करेंगे। फिलहाल आप समझिए, Local वेरिएबल एक ऐसा वेरिएबल होता है जो आपका एक स्कोप के अंदर ही आता है, यानी कि आप उस वेरिएबल को अपने एक स्कोप के अंदर ही यूज कर सकते हैं, एक रेंज के अंदर, एक एरिया के अंदर यूज कर सकते हैं। Global वेरिएबल आपका एक ऐसा वेरिएबल होता है जिसे आप पूरे प्रोग्राम में कहीं भी यूज कर सकते हैं।
Environment वेरिएबल आपको एक ऐसा वेरिएबल होता है जिसको आप पूरे सिस्टम में कहीं भी यूज कर सकते हैं, पूरे कंप्यूटर में कहीं भी यूज कर सकते हैं। आपको पता होगा Environment वेरिएबल आपके माई कंप्यूटर में राइट क्लिक आप जब करेंगे प्रॉपर्टीज का ऑप्शन आपका सबसे लास्ट में आएगा, या दिस पीसी में आप राइट क्लिक करेंगे प्रॉपर्टीज का ऑप्शन सबसे लास्ट में आएगा, क्लिक कर दीजिए। राइट हैंड साइड पे या फिर लेफ्ट हैंड साइड पे आपको मिलेगा एडवांस सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन, उस पर आप जैसे क्लिक करेंगे एक विंडोज आपके सामने पॉपअप हो जाएगी। उस विंडोज के नीचे आपका लिखा हुआ Environment variables, उस पर आप जब क्लिक करेंगे तो आप उसमें क्या करते हैं, ज़्यादातर आप अगर आप डेवलपर हैं तो जावा, एंड्रॉइड स्टूडियो आप जब यूज़ करते हैं तो आप वहाँ पर उसका पाथ को सेट कर देते हैं। उससे क्या होता है कि आप उस कमांड को, उस वेरिएबल्स को पूरे कंप्यूटर में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। सो Local वेरिएबल आपका एक स्कोप के अंदर होता है, एक बॉडी के अंदर होता है। ग्लोबल वेरिएबल आपके एक पूरे प्रोग्राम के अंदर होता है। Environment वेरिएबल आपके पूरे सिस्टम के अंदर होता है। रेफरेंस क्या समझेंगे, आपके ब्रह्मांड के अंदर होता है, <laughs> ऐसा कुछ नहीं है। रेफरेंस वेरिएबल आपके कुछ इस प्रकार से वेरिएबल है कि जब आप एक वेरिएबल का नाम बनाते हैं, सपोज किसी आपने बनाया ए बी सी, तो आप क्या चाहते हैं कि कहीं के तो हमारा ये ए बी सी के नाम से जाना जाए, कहीं आप चाहते हैं कि ये भाई ये हमारा डी ई एफ के नाम से जाना, यानी कि एक वेरिएबल जिसको आप मल्टीपल नाम से यूज कर सकते हैं, दूसरे नाम से भी यूज करते हैं, वो आपका रेफरेंस वेरिएबल कहलाता है। यानी कि रेफरेंस वेरिएबल आपका एक दूसरे वेरिएबल को रेफर करता है। अगर हम बात कर लेते हैं वेरिएबल के सिंटैक्स की, किस प्रकार से आप इसको डिक्लेयर कर सकते हैं, तो वो आपका कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले आपको लिखना पड़ता है डाटा टाइप, इसके बाद आपको देना पड़ता है स्पेस, देन आपको लिखना पड़ता है वेरिएबल का नेम और सेमीकोलन। ये आपका है वेरिएबल को डिक्लेयर करने का तरीका, ठीक है। और दूसरा जो आपका सिंटैक्स हो सकता है वो हो सकता है आपका डाटा टाइप स्पेस वेरिएबल का नेम असाइनमेंट। ये एक ऑपरेटर है, अगर आपको कहीं भी एक सिंगल इक्वल साइन दिख जाए यानी कि वो असाइनमेंट ऑपरेटर है, तो ये असाइनमेंट ऑपरेटर है आपका। उसके बाद यहाँ ये आपकी एक वैल्यू, देखिए ये क्या हो रहा है, डिक्लेरेशन और इनिशियलाइजेशन। डिक्लेरेशन और इनिशियलाइजेशन में अंतर होता है। इनिशियलाइजेशन होता है कि किसी वेरिएबल के अंदर आप कुछ वैल्यू को स्टोर कर देते हैं, ठीक है। डिक्लेरेशन होता है कि आपने एक वेरिएबल के लिए स्पेस बना दिया है। सो, जब आपको वेरिएबल के डिक्लेरेशन टाइम पर इनिशियलाइज करना हो तो आप ये नीचे वाला सिंटेक्स को यूज करेंगे। जब आपको सिर्फ वेरिएबल डिक्लेयर ही करना हो तो ये आप ऊपर वाला जो आपका सिंटेक्स है उसको यूज करेंगे। और किस प्रकार से आप एक वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं, यही आपका वेरिएबल का सिंटेक्स होता है। अब सपोज कीजिए आपको ये वेरिएबल यूज करना है, इस वेरिएबल, ये नीचे वाला जो वेरिएबल है ये कुछ इस प्रकार से डिक्लेयर है, इंट, क्योंकि डाटा टाइप इंट हो गया, फ्लोट हो गया, कैरेक्टर हो गया, नेम आपका कुछ भी हो सकता है, एक वैलिड आइडेंटिफायर, तो आपने दे दिया नेम लिख दिया मैंने फिर से गलती से इंटीजर की जगह, जबकि इंटीजर नेम नहीं होता, स्ट्रिंग होता है। तो इंट नेम हमने दे दिया वैल्यू सपोज ये टेन, तो जहां भी हमें ये टेन चाहिए तो हम क्या करेंगे, नेम लिख देंगे। जैसे कि हम सी आउट यहाँ लिख दिया हमने नेम, तो अभी क्या होगा कि नेम की जगह हमारा टेन प्रिंट हो जाएगा। सो वेरिएबल आपका जब भी डिक्लेयर होता है ना तो वो एक मेमोरी बना देता है। अब वो मेमोरी स्पेस के क्या साइज होगा वो डिपेंड करेगा आपका डाटा टाइप पर, और आपके जो भी वैल्यू होगी वो सबसे पहले तो कन्वर्ट हो जाएगी बाइनरी फॉर्म में, उसके बाद वो स्टोर होगी। सो वेरिएबल आपका एक नेम होता है जो कि आपका मेमोरी में कुछ स्पेस क्रिएट करता है और इस स्पेस के अंदर कुछ वैल्यू को स्टोर करता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर इस चैनल पर नए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।